Hello everyone, a very good morning to all of you. तो आज संडे है, संडे को हम जो है वीकली current affairs का आपका सेशन देखते हैं। फ्रेंड्स, आज के लेक्चर में मैं आपको चौदह अक्टूबर से लेके बीस अक्टूबर तक के सभी इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चंस करवाऊंगी। जो भी हमने इस वीक पढ़े हैं उन सभी का ये एक बार क्विक एंड फास्ट रिवीजन है, क्योंकि रिवीजन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जितना आप चीज़ों को रिवाइज़ करोगे उतनी ही चीज़ें आपको लंबे समय तक जो है वो याद रहेंगी। तो डेली बेसिस पे हम ट्वेल्व क्वेश्चंस का जो है सेशन देखते हैं आपका daily current affairs का। और अगर आप ट्वेल्व क्वेश्चन के हिसाब से आप देखो कि हम वीक में जो है ये आपका जो हम वीकली current affairs आज कर रहे हैं इसमें छः दिन का आपका current affairs होता है, तो टोटल आपके हो जाते हैं सेवेंटी टू क्वेश्चंस। तो उन सेवेंटी टू कंप्लीट क्वेश्चंस का मैं आपको रिवीजन करवाने वाली हूँ आज के लेक्चर में। तो वीडियो आपने शुरू से लेकर अंत तक देखनी है और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना है। और एंड में वीडियो के आपने मुझे अपना स्कोर भी बताना है कि आपके सेवेंटी टू में से कितने जो है क्वेश्चंस राइट हैं, कितने रॉन्ग हैं, कितना आपका रिवीजन है, कितना नहीं, ये आपको पता चल जाएगा। सेशन को स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूं, अगर आपको हमारी बुक्स बाई करनी है तो फ्रेंड्स हमारी वेबसाइट है W W dot Ravi books P D F dot com. यहाँ पे आपको मिल जाएगी हमारी लास्ट नाइन मंथ्स की current affairs की बुक, हमारी जी के जी एस की बुक जो कि रिसेंट में ही लॉन्च हुई है, टॉप थाउजेंड क्वेश्चन है इसमें, ये पार्ट वन है। इसी प्रकार आपको अन्य प्रकार अन्य पार्ट्स भी इसके देखने को मिलेंगे। वहीं फ्रेंड्स हमारी monthly current affairs की बुक्स भी आती हैं current affairs की, तो वो भी आपको मिल जाएंगी हमारी इसी वेबसाइट के थ्रू। लिंक आपको मिलेगा इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और हमारी जो पीडीएफ्स हैं ये आपको इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम्स में मिल जाएगी। अगर वीडियो का फ्री पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम चैनल पर जुड़िए, current affairs बाय रवि नाम से है, डेली बेसिस पे फ्री पीडीएफ दिया जाता है। और रवि स्टडी जीके से हमारा मोबाइल एप्लीकेशन है, इसे भी आप इंस्टॉल कर सकते हैं। और ई बुक्स का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन में मिलेगा, ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। बाकी मैं आपको डिटेल में जो है इस वीडियो के एंड में बताऊंगी कि कैसे आप हमारे ऐप को यूज़ कर सकते हैं, कैसे वेबसाइट का लिंक आप ओपन कर सकते हैं, तो वो हम वीडियो के लास्ट में देखेंगे। तो चलिए आज के सेशन का फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के जो पहले मुख्यमंत्री बन गए हैं वो कौन बन गए हैं? Right answer option number A है उमर अब्दुल्ला। फ्रेंड्स, केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के पहले मुख्यमंत्री हो गए हैं। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं। तो नेशनल कॉन्फ्रेंस के उपाध्यक्ष उमर अब्दुल्ला ने सोलह अक्टूबर दो हज़ार चौबीस को श्रीनगर में एक शपथ ग्रहण समारोह के दौरान जम्मू कश्मीर के नए मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली। सुरेंद्र कुमार चौधरी को जो है फ्रेंड्स उप मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्ति दी गई। ये भी अपॉइंटमेंट आपने ध्यान में रखनी है कि जम्मू कश्मीर के जो नए उप मुख्यमंत्री बने हैं वो कौन बने हैं? सुरेंद्र कुमार चौधरी। इस क्वेश्चन से आपके टू क्वेश्चंस क्लियर हो रहे हैं। श्रीनगर के शेर कश्मीर इंटरनेशनल कन्वेंशन सेंटर में उपराज्यपाल मनोज सिन्हा द्वारा जो है फ्रेंड्स इन्हें मंत्रिपरिषद के साथ साथ शपथ दिलाई गई। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, भारतीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र का राष्ट्रीय ब्रांड एम्बेसडर जो है वो किसे बनाया गया? Right answer option number C है रश्मिका मंदाना, जो कि फ्रेंड्स एक अभिनेत्री हैं। इन्हें भारतीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र का नया ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया गया है।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारतीय तटरक्षक बल यानी कि आई सी जी के जो छब्बीसवें नंबर के महानिदेशक बन गए हैं वो कौन बन गए? Right answer option number A रहेगा फ्रेंड्स, परमेश शिवमणि बन गए हैं। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स कवर करते हैं। तो डी जी परमेश शिवमणि ने भारतीय तटरक्षक बल के छब्बीसवें महानिदेशक के रूप में अपना पदभार संभाला है। अठारह अगस्त दो हज़ार चौबीस को फ्रेंड्स चेन्नई में भारतीय तटरक्षक बल के पच्चीसवें महानिदेशक राकेश पाल जी की मृत्यु के बाद परमेश शिवमणि भारतीय तटरक्षक बल का जो है वो अतिरिक्त प्रभार संभाल रहे हैं। वहीं अगर बात करें भारतीय तटरक्षक बल की तो इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। स्थापना इसकी एक फरवरी नाइनटीन सेवेंटी सेवन में हुई थी और भारतीय तटरक्षक स्थापना दिवस एक फरवरी को सेलिब्रेट किया जाता है। इसका जो आदर्श वाक्य है वो है व्ययम रक्षामा। नेक्स्ट आपका, भारत ने किस देश से अपने उच्चायुक्त और अन्य राजनयिकों को वापस बुला लिया है? Right answer option number C है कनाडा से। कनाडा जो है फ्रेंड्स इसकी राजधानी क्या है? तो यहाँ पे आपको लिख देती हूँ, इसकी कैपिटल है ओटावा, ठीक है। और यहाँ की जो प्रधानमंत्री हैं उनका नाम क्या है? Justin Trudeau. Next question, Geneva में आयोजित एक सौ उनचासवीं अंतर संसदीय संघ असेंबली में भारतीय संसदीय प्रतिनिधि मंडल का जो नेतृत्व है ये किसके द्वारा किया गया? तो हमारा right answer option number A रहेगा, ओम बिरला द्वारा जो है फ्रेंड्स। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं। तो लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला जिनेवा में अंतर संसदीय संघ के एक सौ उनचासवीं बैठक में भाग लेने के लिए संसदीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व कर रहे हैं, जो तेरह से लेकर सत्रह अक्टूबर तक आयोजित की जाएगी। ओम बिरला फ्रेंड्स अधिक शांतिपूर्ण और सतत भविष्य के लिए विज्ञान, प्रौद्योगिकी और नवाचार का उपयोग करने के विषय पर सभा को संबोधित किया है इन्होंने। इस दौरान ओम बिरला I P U की सर्वोच्च निर्णय लेने वाली संस्था I P U की गवर्निंग काउंसिल की बैठकों में भी इन्होंने भाग लेंगे। ये प्रतिनिधिमंडल में राज्यसभा के उपसभापति हरिवंश सिंह, दोनों सदनों के महासचिव और कई अन्य संसद सदस्य जो हैं वो शामिल हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, नासा ने किस ग्रह के चंद्रमा यूरोपा पर जीवन की खोज के लिए यूरोपा क्लिपर को लॉन्च किया? Right answer option number B है आपका बृहस्पति की। तो फ्रेंड्स नासा द्वारा जो है इसे लॉन्च किया गया है। तो नासा के बारे में जानते हैं। नासा का जो फुल फॉर्म है वो होता है National Aeronautics and Space Administration. स्थापना इसकी उनतीस जुलाई नाइनटीन फिफ्टी एट को हुई थी। अमेरिका की ये स्पेस एजेंसी है। मुख्यालय है वॉशिंगटन डी सी। अध्यक्ष कौन है? Bill Nelson. तो फ्रेंड्स ये जो है ग्रह आपका चंद्रमा यूरोपा पर जीवन की खोज के लिए यूरोपा क्लिपर इसे लॉन्च किया गया है नासा द्वारा। तो कुछ मैं आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करवा देती हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपका है जुपिटर, ठीक है, बृहस्पति जिस जिसे कि हम बोलते हैं बृहस्पति, सॉरी। तो बृहस्पति यहाँ पे है, इसी के ऊपर जीवन की जो है खोज के लिए यूरोपा क्लिपर को लॉन्च किया गया है। और इससे जुड़े मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करवा देती हूँ। बृहस्पति जो है फ्रेंड्स ये सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है। यहाँ पे आप सो, सौरमंडल देख सकते हैं, सो, सोलर सिस्टम जिसे कहते हैं। यहाँ पे आपको एट प्लैनेट्स दिखेंगे और इनमें जो सबसे बड़ा है वो आपका बृहस्पति ही है, ठीक है। और सौरमंडल का जो सबसे भारी ग्रह है वो भी बृहस्पति है। अगर हम बात करें सूर्य से लेके बृहस्पति के बीच की दूरी की, जिनके बीच कितनी दूरी है, तो वो है seven hundred seventy eight point five million kilometre, ठीक है। और आठ ग्रहों के बीच सूर्य से बृहस्पति की स्थिति क्या है? पांचवी, ठीक है, पांचवें स्थान पर है ये सूर्य से बृहस्पति। और और अन्य इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताती हूँ। तो सूर्य और बृहस्पति ग्रह के बीच जो दूरी है फ्रेंड्स ये हमने देख ली। अब मैं आपको बता दूं मंगल और बृहस्पति के बीच सूर्य की परिक्रमा करने वाला जो खगोलीय पिंड है उसे क्या कहा जाता है, ये भी क्वेश्चन आपका पूछा जाता है कई बार। तो उसे कहा जाता है क्या? क्षुद्र ग्रह, जिसे कि इंग्लिश में क्या कहा जाता है? एस्ट्रॉइड। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, पांचवें राष्ट्रीय जल पुरस्कार दो हज़ार तेईस में सर्वश्रेष्ठ राज्य का पुरस्कार किसने जीता? Right answer option number B है ओडिशा ने। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। तो विश्व खाद्य दिवस हमने दो हज़ार चौबीस में कब सेलिब्रेट करा? तो ये मनाया गया फ्रेंड्स सोलह अक्टूबर को, यानी कि option number C right answer रहेगा। और इस बार की इसकी थीम क्या थी? बेहतर जीवन और बेहतर भविष्य के लिए खाद्य पदार्थों का अधिकार। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, चंद्रयान थ्री की उल्लेखनीय उपलब्धि के लिए आई ए एफ विश्व अंतरिक्ष पुरस्कार दो हज़ार चौबीस किसे प्रदान किया गया? Right answer option number D है एस सोमनाथ, जो कि फ्रेंड्स इसरो के करंट अध्यक्ष हैं। इन्हें चंद्रयान थ्री की उल्लेखनीय उपलब्धि के लिए आई ए एफ विश्व अंतरिक्ष पुरस्कार दो हज़ार चौबीस जो है ये मिला है। सेशन को आगे बढ़ाते हुए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। तो हॉकी इंडिया लीग की नीलामी में जो सबसे महंगे खिलाड़ी बने वो कौन बने? Right answer option number C है हरमनप्रीत सिंह। वहीं फ्रेंड्स इसमें जो दूसरे नंबर के सबसे महंगे खिलाड़ी रहे वो रहे अभिषेक, ठीक है, यहाँ पे लिख रही हूँ। तो ये दूसरे सबसे महंगे खिलाड़ी रहे, जिन्हें कि फ्रेंड्स श्राची राड बंगाल टाइगर्स ने कितने रुपए में खरीदा है? बहत्तर लाख में। दूसरे नंबर के ये रहे। तो वहीं तीसरे नंबर के जो रहे खिलाड़ी सबसे महंगे बिकने वाले वो रहे हार्दिक सिंह, और इन्हें यूपी रुद्रास ने सत्तर लाख में जो है वो खरीदा है।
Next question, Mount Shishapangma पर चढ़ने वाले पहले भारतीय कौन बने? Right answer option number D है अर्जुन बाजपेयी। ये माउंट शीशापंगमा पर चढ़ने वाले पहले भारतीय बन गए हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कुछ कवर करते हैं। तो फ्रेंड्स, नोएडा के अर्जुन बाजपेयी ने आठ हज़ार सत्ताईस मीटर ऊंची शीशा पंगमा चोटी पर चढ़ाई की है। वे जो हैं आठ हज़ार मीटर से ऊंची आठ चोटियों को फतेह करने वाले पहले भारतीय बन गए हैं। अर्जुन बाजपेयी, इन्होंने सोलह साल की उम्र में माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई की थी। वहीं अगर बात करें फ्रेंड्स माउंट शीशा पांगमा पांगमा की, जिसके बारे में हमारे क्वेश्चन में बात आई थी कि ये माउंट शीशा पांगमा पर चढ़ने वाले पहले भारतीय बने हैं। तो माउंट शीशा पांगमा जो है ये दक्षिण मध्य तिब्बत में स्थित है और ये नेपाल की सीमा से करीब पाँच किलोमीटर दूर है। ये हिमालय के जुगल हिमाल में स्थित है। माउंट शीशा पांगमा जो है फ्रेंड्स ये गोसाइन थान भी से कहा जाता है और ये दुनिया की चौदहवीं सबसे ऊंची चोटी है, जिसकी ऊंचाई कितनी है? आठ हज़ार सत्ताईस मीटर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत की पहली स्वदेशी बुलेट ट्रेन जो है ये कौन सी कंपनी बनाएगी? तो right answer option number A है हमारा बी ई एम एल, जिसे जिसकी फुल फॉर्म क्या है? भारत अर्थ मूवर्स लिमिटेड। तो इसके द्वारा जो है फ्रेंड्स भारत की पहली स्वदेशी बुलेट ट्रेन विकसित की जाएगी। वहीं अगर हम बात करें बी ई एम एल की, तो फुल फॉर्म मैंने आपको क्या बताई हिंदी में, भारत, यहाँ पे लिख रही हूँ, अर्थ मूवर्स लिमिटेड। तो फ्रेंड्स इसकी स्थापना कब की गई थी? मई नाइनटीन सिक्सटी फोर में। और अगर बात करें इसकी हेडक्वार्टर्स की तो वो बेंगलुरु कर्नाटका में है। क्लियर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, महाराष्ट्र स्टेट स्किल यूनिवर्सिटी का नाम बदलकर किसके नाम पर रखा गया है? Right answer option number B है रतन टाटा जी के नाम पर। तो फ्रेंड्स अक्टूबर दो हज़ार चौबीस में एकनाथ शिंदे के नेतृत्व वाली सरकार द्वारा महाराष्ट्र राज्य कौशल विश्वविद्यालय का नाम जो है ये चेंज करके रतन टाटा महाराष्ट्र राज्य कौशल विश्वविद्यालय कर दिया गया है। महाराष्ट्र सरकार ने पद्म विभूषण विजेता रतन टाटा जी के सम्मान में यूनिवर्सिटी का नाम जो है ये बदला है। महाराष्ट्र स्टेट स्किल यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट्स को रोजगार के लिए स्किल डेवलपमेंट का कोर्स कराया जाता है। सत्रह एकड़ में फैली ये यूनिवर्सिटी महाराष्ट्र के पनवेल में स्थित है और ये महाराष्ट्र की पहली स्टेट स्किल यूनिवर्सिटी है। फ्रेंड्स अभी जो है रिसेंट में आपकी कई सारी जगहों के नाम चेंज हुए थे, उनका एक बार मैं आपको क्विक एंड फास्ट रिवीजन भी करवा देती हूँ। तो पोर्ट ब्लेयर का नया नाम कर दिया गया है श्री विजयपुरम। राष्ट्रपति भवन के दरबार हॉल का नया नाम गणतंत्र मंडप। राष्ट्रपति भवन के अशोक हॉल का अशोक मंडप। महाराष्ट्र सरकार ने अहमदनगर का नया नाम कर दिया Ahilya Nagar. Saurashtra cricket association stadium का नया नाम Niranjan Shah stadium. Ayodhya railway station का अयोध्या धाम। आंध्र प्रदेश की नई कैपिटल अमरावती। तेलंगाना की नई कैपिटल हैदराबाद। गुजरात का जो सिग्नेचर ब्रिज है इसका नया नाम हो गया है सुदर्शन सेतु। उत्तराखंड का जो जोशीमठ नगर है इसका नया नाम हो गया ज्योतिर्मठ। और उत्तराखंड के कोशिया कुटोली तहसील का नया नाम कर दिया गया है कैंची धाम।
नेक्स्ट आपका पार्थ प्रतिम सेन गुप्ता किस बैंक के नए M D and C E O बने हैं? Right answer is option number D, Bandhan bank के। बंधन बैंक जो है फ्रेंड्स, इसकी स्थापना की गई थी दो हज़ार एक में और इसके जो हेडक्वार्टर्स हैं ये आपके हैं कहाँ पे? कोलकाता में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका पंद्रह सितंबर दो हज़ार चौबीस के लिए I C C player of the month किसे चुना गया? Right answer option number A है कामिंडू मेंडिस और टैमी ब्यूमोंट जो है फ्रेंड्स, इन्हें पुरुष और महिलाओं की श्रेणी में I C C player of the month चुना गया है सितंबर मंथ के लिए। नेक्स्ट आपका चौदह से अठारह अक्टूबर दो हज़ार चौबीस को पहली बार किस देश ने औषधि विनियामक प्राधिकरणों के उन्नीसवें अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन की मेजबानी की है? Right answer option number B है भारत ने। फ्रेंड्स आपको अगर यही क्वेश्चन और ज़्यादा डिटेल में पढ़ने हैं विद एक्स्ट्रा फैक्ट्स और बाकी भी हम जो है आपका daily current affairs का सेशन रहता है जिसमें उसमें मैं आपको उस क्वेश्चन की टाइप से जुड़े हुए पिछले current affairs का रिवीजन करवाती हूँ। अगर कोई स्टेट की बात आती है तो हम स्टेट का करंट अफेयर देखते हैं, अगर कोई कंट्री की बात आती है तो हम कंट्री का करंट अफेयर देखते हैं, और अगर हमें लगता है कि किसी क्वेश्चन में स्टैटिक पार्ट नीडेड है तो हम उसमें स्टैटिक पार्ट भी कवर करते हैं। तो अगर आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के साथ ये क्वेश्चंस पढ़ने हैं तो आप हमारी जो है प्लेलिस्ट विजिट कर सकते हैं अक्टूबर दो हज़ार चौबीस की डेली सी ए की, ठीक है। इसी वीडियो के एंड में मैं आपको लगा दूंगी स्क्रीन के ऊपर, आपको वो प्लेलिस्ट मिल जाएगी, तो आप वो आप चेकआउट कर सकते हैं। इसमें आपको कंप्लीट जो है इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी उस क्वेश्चन से रिलेटेड। फिलहाल हम जो है इन क्वेश्चंस का क्विक एंड फास्ट रिवीजन कर रहे हैं, इसलिए हम ज़्यादा डिटेल में जो है चीज़ें डिस्कस नहीं करेंगे। जिसमें मुझे लगेगा कि आपके लिए जो इंपॉर्टेंट है उसको मैं आपको कवर करवाऊंगी। उसके अलावा अगर आपको और ज़्यादा डिटेल में देखनी है तो आप वो प्लेलिस्ट विजिट कीजिएगा। सेशन की तरफ आते हैं तो किस देश में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी को राजनीति विज्ञान में मानद डॉक्टरेट की उपाधि से सम्मानित किया गया? Right answer option number B है अल्जीरिया में। तो अल्जीरिया में फ्रेंड्स पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार चौबीस को जो है राजनीति विज्ञान में मानद डॉक्टरेट की उपाधि से सम्मानित किया गया हमारी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी को, ठीक है। नेक्स्ट आपका कौन सा देश I S S F junior विश्व कप दो हज़ार पच्चीस की मेजबानी करेगा? Right answer option number C है भारत। I S S F जो है फ्रेंड्स, इसकी अगर हम बात करें फाउंडेशन की यानी कि स्थापना की, तो इसकी स्थापना कब की गई थी? यहाँ पे लिख रही हूँ उन्नीस सौ सात में। और इसके जो हेडक्वार्टर्स हैं फ्रेंड्स वो है म्यूनिक, जो कि आपका कहाँ पे है? जर्मनी में, ठीक है। और अध्यक्ष कौन है इसके? यहाँ पे ये भी लिख दिया अध्यक्ष, तो I S S F के करंट अध्यक्ष हैं लुसियानो रोसी, लुसियानो रोसी।
तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे हमारे आते हैं। नेक्स्ट है आपका, भारतीय संविधान की पचहत्तरवीं वर्षगांठ पर किस दिन को संविधान महिमा अभियान के रूप में मनाया जाएगा? Right answer option number D है फ्रेंड्स, छब्बीस नवंबर दो हज़ार चौबीस को जो है किस संविधान महिमा अभियान के रूप में मनाया जाएगा। फ्रेंड्स यहाँ पे आया है कि भारतीय संविधान की जो है पचहत्तरवीं वर्षगांठ पर इस दिन को मनाया जाएगा। कब? छब्बीस नवंबर दो हज़ार चौबीस को। फ्रेंड्स संविधान जो है हमारा, यहीं से आपकी और दो क्वेश्चन बन जाते हैं कि जो भारत का संविधान है ये सभा ने किस दिन को जो है अपनाया था? तो ये अपनाया गया था कब? छब्बीस नवंबर, यहाँ पे लिख रही हूँ, नाइनटीन फोर्टी नाइन को सभा द्वारा अपनाया गया था। अगर हम वहीं बात करें कि जो हमारा संविधान है ये लागू कब हुआ था, तो ये लागू हुआ था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। क्या हुआ था? लागू हुआ था। और ये छब्बीस नवंबर नाइनटीन फोर्टी नाइन को जो है सभा द्वारा अपनाया गया था। नेक्स्ट है हमारा, भारतीय नौसेना में शामिल दूसरा सबसे बड़ा स्वदेशी सर्वे पोत कौन सा है? राइट आंसर आपका रहेगा इसका option number D, I N S निर्देशक जो है ये भारतीय नौसेना में शामिल दूसरा सबसे बड़ा स्वदेशी सर्वे पोत है। इसके अलावा जो फ्रेंड्स पहला सर्वे पोत था जो कि भारतीय नौसेना द्वारा अपनाया गया था स्वदेशी सर्वे पोत, उसका क्या नाम था? तो उसका नाम भी आपको बता देती हूँ, उसका नाम था I N S Sandhayak. Next हमारा, पृथ्वी के वायुमंडल में पुनः प्रवेश करने वाला रिकॉर्ड एक सौ चार उपग्रहों को प्रक्षेपित करने वाला रॉकेट कौन सा है? Right answer option number B रहेगा P S L V C thirty seven. Next question देखते हैं आपका, उत्तर प्रदेश के किस शहर में देश का पहला हिंदी साहित्य संग्रहालय स्थापित होगा? Right answer option number A है काशी वाराणसी में देश का पहला हिंदी साहित्य संग्रहालय स्थापित होगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, सत्ताईसवीं एशियाई टेबल टेनिस चैंपियनशिप दो हज़ार चौबीस में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला जोड़ी कौन सी बनी? Option number A is the correct answer, Ayhika Mukherjee और सुतीर्था मुखर्जी जो हैं ये सत्ताईसवीं एशियाई टेबल टेनिस चैंपियनशिप दो हज़ार चौबीस में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला जोड़ी बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चीन के शहर वुहान में आयोजित W T A Wuhan one thousand एकल खिताब किसने जीता है? Right answer option number B रहेगा आर्यना सबालेंका ने। आइए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करें क्वेश्चन से जुड़े हुए हमारे।
तो फ्रेंड्स दुनिया की नंबर टू महिला टेनिस खिलाड़ी हैं बेलारूस की आर्यना सबालेंका। इन्होंने जो है दुनिया की नंबर सेवन खिलाड़ी चीन की येंग किनवेन को हराकर अपना लगातार तीसरा W T A Wuhan one thousand एकल टाइटल जीता है। W T A Wuhan one thousand tennis प्रतियोगिता सात से लेकर तेरह अक्टूबर दो हज़ार चौबीस तक चीन के शहर वुहान में आयोजित की गई थी। और वुहान जो है ये ओपन वुहान ओपन जो है ये हार्ड कोर्ट पर आपका खेला जाता है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट आपने ध्यान रखना है कि किस कोर्ट पे ये खेला जाता है, हार्ड कोर्ट पे। नेक्स्ट आपका दो से तेरह अक्टूबर दो हज़ार चौबीस तक चीनी शहर शंघाई में आयोजित A T P Shanghai Masters one thousand का एकल खिताब किसने जीता? Right answer option number B है जैनिक सिनर ने। तो जैनिक सिनर ने जो है फ्रेंड्स फाइनल में चौबीसवें ग्रैंड स्लैम विजेता सर्बिया के नोवाक जोकोविच को हराकर A T P Shanghai Masters thousand का एकल टाइटल जीता है। और शंघाई मास्टर्स जो है ये भी आपका किस कोर्ट पे खेला जाता है? हार्ड कोर्ट पे, ठीक है। नेक्स्ट आपका स्तन कैंसर जागरूकता दिवस दो हज़ार चौबीस में कब मनाया गया? Right answer option number D रहेगा, तेरह अक्टूबर को सेलिब्रेट करा गया ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस डे। और इस बार का जो थीम था फ्रेंड्स वो था no one should face breast cancer alone. यहाँ पे लिख रही हूँ थीम क्या था इस बार का, no one should face breast cancer alone. तो चलिए अब आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। उच्चतम न्यायालय के नई न्याय के देवी की प्रतिमा का अनावरण किया गया, इसमें क्या बदलाव किए गए हैं? तो फ्रेंड्स इसमें दो बदलाव किए गए हैं। उच्चतम न्यायालय की जो न्याय की देवी है, जहाँ फिर जिसे कहा जाता है statue of lady of justice, sorry, ठीक है, तो लेडी ऑफ जस्टिस जो कि आपकी उच्चतम न्यायालय में प्रतिमा होती है, ये आपने देखी होगी इमेज के थ्रू आप देख सकते हैं, पहले ऐसी थी, ठीक है, ऐसी, तो अभी इसे चेंज करके ऐसा कर दिया गया है। तो इसमें जो है दो चेंजेस किए गए हैं, कौन कौन से? एक तो आंखों पर जो बंदी पट्टी थी उसे हटा दिया गया है, दूसरा तलवार की जगह पे अभी संविधान को इसमें जो है ये संविधान की एक बुक है जो इनके हाथ में दी गई है, पहले यहाँ पे तलवार होती थी, ठीक है, और आंखों से पट्टी जो है वो हटा दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अक्टूबर दो हज़ार चौबीस में लामलई महोत्सव का आयोजन किस राज्य में किया गया? Right answer option number B है फ्रेंड्स, मणिपुर में। लामलई महोत्सव जो है फ्रेंड्स ये फसल के मौसम की तैयारी की शुरुआत का प्रतीक है। वहीं अगर बात करें हम मणिपुर राज्य की, तो मणिपुर से रिलेटेड कुछ स्टैटिक पार्ट कवर कर लेते हैं। मणिपुर का आप मैप देख सकते हैं, कैपिटल है इसकी इम्फाल, और मणिपुर के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? एन बीरेन सिंह। राज्यपाल कौन है? लक्ष्मण आचार्य, ठीक है।
राज्य की स्थापना की गई थी इक्कीस जनवरी नाइनटीन सेवेंटी टू को। आधिकारिक भाषा है मेइतीलोन, जिसे कि मणिपुरी कहा जाता है। राजकीय पशु है संगाई। राजकीय पक्षी है श्रीमती ह्यूम का तीतर। राजकीय वृक्ष क्या है? तून। राजकीय फूल क्या है? शिरुई लिली। यहाँ के पे फ्रेंड्स दो लोकसभा सीट है, एक राज्यसभा सीट है और साठ विधानसभा सीट है। नेक्स्ट आपका किस राज्य को भारत का गहना कहा जाता है? तो मणिपुर को भारत का गहना कहा जाता है और मणिपुर जो है यहाँ पे आपका मणिपुर आएगा। तो मणिपुर के तीन पड़ोसी जो हैं राज्य हैं, कौन कौन से? नागालैंड, मिजोरम, असम। एक पड़ोसी देश है कौन सा? म्यांमार। नेक्स्ट आपका कौन सा देश भारत सरकार के भारतीय विकास और आर्थिक सहायता योजना आइडियाज कार्यक्रम के तहत रुपया ऋण प्राप्त करने वाला पहला प्राप्तकर्ता बना है? राइट आंसर ऑप्शन नंबर हमारा है बी, मॉरिशस। आइए मॉरिशस के बारे में जानते हैं। तो इसकी कैपिटल है पोर्ट लुइस। मॉरिशस की मुद्रा है मॉरिशस रुपया। प्रधानमंत्री है प्रविंद जुगनाथ और आधिकारिक भाषा है यहाँ की अंग्रेजी। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश ने उन्नत आग उगलने वाला हथियार ड्रैगन ड्रोन तैयार किया है? Right answer option number A है आपका यूक्रेन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारा, दो हज़ार पच्चीस छब्बीस रबी सत्र के लिए गेहूं के एम एस पी में कितने रुपए प्रति क्विंटल की बढ़ोतरी हुई? Right answer option number D है फ्रेंड्स आपका डेढ़ सौ रुपये प्रति क्विंटल की। नेक्स्ट है, इंडियन मोबाइल कांग्रेस दो हज़ार चौबीस का आयोजन कहाँ पर किया गया? राइट आंसर इसका आपका रहेगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए, नई दिल्ली में इंडिया मोबाइल कांग्रेस दो हज़ार चौबीस का उद्घाटन हुआ और जिसका थीम क्या था दो हज़ार चौबीस का? The future is now. The future is now. इस प्रदर्शनी में जो है friends quantum technology, circular economy और सिक्स जी जैसे जो है कई टेक्नोलॉजीज पर चर्चा की गई। ये क्वेश्चन हमने डिटेल में डिस्कस करा था आपका कब? उन्नीस अक्टूबर के current affairs के सेशन में। नेक्स्ट आपका H D F C bank ने किस देश में अपनी पहली शाखा का उद्घाटन करा? Right answer option number A है आपका सिंगापुर में। H D F C bank के बारे में जानते हैं तो इसकी स्थापना कब हुई थी? अगस्त नाइनटीन नाइंटी फोर में। मुख्यालय कहाँ पर है? मुंबई में। करंट एम डी हैं शशिधर जगदीशन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारा आज का, इस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश के काकसर ब्रिज का नाम बदलकर कैप्टन अमित भारद्वाज सेतु रखा गया? Right answer option number C है लद्दाख के जो है फ्रेंड्स काकसर ब्रिज का नया नाम कर दिया गया है कैप्टन अमित भारद्वाज सेतु। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं तो लद्दाख में कारगिल युद्ध के नायकों को श्रद्धांजलि देते हुए सेना के काकसर ब्रिज का नया नाम जो है ये कैप्टन अमित भारद्वाज सेतु के नाम पर रखा गया है। ये पहला ये पहले कारगिल विजय दिवस की पच्चीसवीं वर्षगांठ जो कि हमने छब्बीस जुलाई दो हज़ार चौबीस को मनाई है, इसके तहत आयोजित किए जा रहे विभिन्न कार्यक्रमों के एक हिस्से के रूप में भी की गई है। कैप्टन भारद्वाज ने नाइनटीन नाइंटी नाइन के कारगिल युद्ध में मातृभूमि की रक्षा करते हुए सर्वोच्च बलिदान अपना दिया था। लद्दाख की बात करें तो ये लद्दाख का मैप है, इसकी राजधानी है लेह और करंट उपराज्यपाल हैं इसके बी डी मिश्रा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, बहुउद्देशीय पोत परियोजना के पहले जहाज समर्थक का शुभारंभ कहाँ पर किया गया? तो हमारा राइट आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का friends option number B, Chennai में इसका उद्घाटन हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, भारत की पहली बायोपॉलीमर प्रदर्शन सुविधा का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? Right answer option number C रहेगा फ्रेंड्स, पुणे महाराष्ट्र में भारत की पहली बायोपॉलीमर प्रदर्शन सुविधा का उद्घाटन हुआ। महाराष्ट्र जो है फ्रेंड्स इसकी कैपिटल है मुंबई और मुख्यमंत्री कौन है यहाँ के? एकनाथ शिंदे, राज्यपाल हैं सी पी राधा कृष्णन। नेक्स्ट देखिए, एशिया मानव संसाधन विकास लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार दो हज़ार चौबीस से किसे सम्मानित किया गया? Right answer option number C है एम के स्टालिन, जिनका कि पूरा नाम है मुथुवेल करुणानिधि स्टालिन और करंट में ये तमिलनाडु के फ्रेंड्स मुख्यमंत्री हैं। इन्हें एशिया मानव संसाधन विकास लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार दो हज़ार चौबीस से सम्मानित किया गया है। और ये अवार्ड क्यों दिया जाता है? तो ये उन लोगों को और संगठनों को दिया जाता है जिन्होंने कि मानव संसाधन विकास या फिर लोगों के क्षेत्र में समाज, कॉरपोरेट जगत या फिर एच आर समुदायों को अहम रूप से प्रभावित किया हो। वही अगर हम बात करें तमिलनाडु की तो फ्रेंड्स तमिलनाडु का आपका गठन कब किया गया था? क्योंकि ये तमिलनाडु के सी एम है जिन्हें ये अवार्ड दिया गया है। तो तमिल तमिलनाडु का गठन हुआ था एक नवंबर नाइनटीन फिफ्टी सिक्स को। यहाँ के सी एम जो हैं वो हैं एम के स्टालिन और यहाँ के राज्यपाल कौन है? आर एन रवि, ठीक है, गवर्नर हैं ये यहाँ के राज्यपाल। और फ्रेंड्स राजधानी क्या है तमिलनाडु की? चेन्नई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका, ऑनलाइन घोटालों से निपटने के लिए सरकार ने किसके साथ मिलकर धोखाधड़ी से बचो अभियान की शुरुआत की? Right answer option number B है, मेटा के साथ मिलकर जो है धोखाधड़ी से बचो अभियान की शुरुआत की गई है। मेटा जो है फ्रेंड्स इसका पूर्व नाम होता था फेसबुक, जिसकी स्थापना चार फरवरी दो हज़ार चार को की गई थी। सी ई ओ हैं मार्क जुकरबर्ग, मुख्यालय है कैलिफोर्निया में और पूर्व नाम है मैंने आपको बताया कि फेसबुक इसका पूर्व नाम था। नेक्स्ट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो दो हज़ार चौबीस के अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? हमारा right answer option number D है, उपयुक्त सभी। तो डेरोन एसमोग्लू, साइमन जॉनसन और जेम्स ए रॉबिन्सन जो है फ्रेंड्स इन्हें दो हज़ार चौबीस का अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल अवार्ड मिला है।
तीनों प्राप्तकर्ता जो हैं ये किस देश से हैं? तो डारोन एस्मोग्लू जो हैं ये तुर्की अमेरिकी अर्थशास्त्री हैं, साइमन जॉनसन ब्रिटिश अमेरिकी अर्थशास्त्री हैं, जेम्स ए रॉबिन्सन ब्रिटेन के हैं। क्यों इन्हें अवार्ड दिया गया है अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल अवार्ड? इसकी घोषणा हुई है, अभी ये प्रदान नहीं हुए हैं। तो डारोन एस्मोग्लू ने अपने शोध कार्य की में राजनीतिक और आर्थिक संसाधनों के प्रभाव को समझने का प्रयास किया है। उनका नाम ये दर्शाता है कि कैसे फ्रेंच संस्थाएं और संस्थाएं विकास और समृद्धि को प्रभावित करती हैं। उनके अलावा साइमन जॉनसन और जेम्स ए रॉबिन्सन जो हैं इन्हें भी अर्थशास्त्र के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान वाले ये विद्वान हैं, जिन्होंने कि वैश्विक अर्थव्यवस्था की जटिलताओं को समझने सम, समझने और समझाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल अवार्ड आपका दिया जाता है Royal Swedish Academy of Sciences के द्वारा। और अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार की शुरुआत नाइनटीन सिक्सटी एट में हुई थी और फर्स्ट टाइम ये प्रदान किए गए थे नाइनटीन सिक्सटी नाइन में। पिछले वर्ष दो हज़ार तेईस में ये पुरस्कार क्लाउडिया गोल्डिन को प्रदान किया गया था। क्यों? क्योंकि इन्होंने महिलाओं के श्रम बाजार में स्थिति को समझने में महत्वपूर्ण शोध किया था। अब हम देखते हैं नोबेल पुरस्कार के आपके अन्य विजेताओं की एक बार कंप्लीट लिस्ट। तो चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल अवार्ड मिला है दो हज़ार चौबीस का विक्टर एम्ब्रोस को और गैरी रुपकुन को। भौतिकी यानी कि फिजिक्स के क्षेत्र में मिला है जॉन जे होपफील्ड को और जेफरी ई हिंटन को। रसायन विज्ञान के क्षेत्र में मिला है डेविड बेकर, डेमिस हसाबिस को और जॉन एम जम्पर को। शांति के क्षेत्र में मिला है जापानी संगठन निहोन हिडानक्यो को और साहित्य के क्षेत्र में मिला है दक्षिण कोरियाई लेखिका जिनका नाम है हान कांग को। नेक्स्ट आपका, किस राज्य ने माओवादी प्रभावित क्षेत्रों के लिए ग्रामोदय योजना की शुरुआत की? राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी रहेगा फ्रेंड्स, ओडिशा ने। अगर आपको वीडियो की क्वालिटी और कंटेंट पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर आप चैनल पे न्यू स्टूडेंट है, फर्स्ट टाइम सेशन देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और कंप्लीट वीडियो देखने के बाद आप हमें अपना फीडबैक दे सकते हैं कमेंट सेक्शन में कि वीडियो आपको कैसा लगा। ये भी आपने बताना है कि इन सेवेंटी टू में से आपके कितने आंसर जो हैं वो राइट हैं, कितने रॉन्ग हैं, ठीक है, कितना आपका रिवीजन है कितना नहीं, ये आपको पता चल जाएगा। क्वेश्चन देखते हैं तो अक्टूबर दो हज़ार चौबीस में किस कंपनी को चौदहवीं महारत्न कंपनी का दर्जा दिया गया? राइट आंसर है आपका option number B, Hindustan Aeronautics Limited, जिसे कि एच ए एल के नाम से जाना जाता है। इन्हें चौदहवीं महारत्न कंपनी का दर्जा मिला है। फ्रेंड्स, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड जो है इसकी स्थापना की गई थी उन्नीस सौ चालीस को और इसके जो मुख्यालय हैं वो हैं आपके बेंगलुरु में और करंट इसके जो अध्यक्ष हैं और प्रबंध निदेशक हैं उनका नाम है डी के सुनील। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में गवर्नेंस को बढ़ावा देने के लिए डिजिटल प्लेटफॉर्म डिजी लॉकर और किस डिजिटल प्लेटफॉर्म के मध्य समझौता हुआ? Right answer option number A है उमंग ऐप और डिजी डिजी लॉकर के बीच फ्रेंड्स एक समझौता हुआ है भारत में गवर्नेंस को बढ़ावा देने के लिए। नेक्स्ट आपका, द्वितीय सेना कमांडरों के सम्मेलन का पहला चरण हाइब्रिड मोड में कहां पर आयोजित किया जाएगा?
राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए है सिक्किम की कैपिटल गंगटोक में। और फ्रेंड्स जो इसका दूसरा चरण होगा ना, ये होगा आपका अट्ठाईस से लेके उनतीस अक्टूबर तक। कहाँ पे? अक्टूबर, यस। और कहाँ पे होगा? दिल्ली में। ये इसका पहला चरण है जो कि सिक्किम के गंगटोक में हो रहा है और दूसरा चरण होगा दिल्ली में अट्ठाईस से लेकर उनतीस अक्टूबर के बीच। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन देखते हैं, women's T twenty international cricket में दो हज़ार रन बनाने वाली सबसे युवा खिलाड़ी कौन बनी? Right answer option number A है शेफाली वर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय आपदा जोखिम न्यूनीकरण दिवस दो हज़ार चौबीस में कब सेलिब्रेट किया गया? Right answer option number C रहेगा, तेरह अक्टूबर को मनाया गया। और ये दिवस जो है फ्रेंड्स कि इस बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है कि दुनिया भर के लोग किस तरह आपदाओं के जोखिम को कम कर सकते हैं। दो हज़ार चौबीस का इस थीम इसका थीम रहा एक लचीले भविष्य के लिए अगली पीढ़ी को सशक्त बनाना। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, किस देश ने जमीन की कमी के कारण एक सौ इक्यासी वर्ष पुरानी घुड़दौड़ को बंद कर दिया? Right answer option number A है सिंगापुर ने। सेशन को आगे बढ़ाते हुए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका, अक्टूबर दो हज़ार चौबीस में जाति सर्वेक्षण शुरू करने वाला तीसरा राज्य कौन सा बना? तो ये बन गया है Telangana. Option number C is the correct answer. इससे पहले जो है फ्रेंड्स बिहार और आंध्र प्रदेश जाति आधारित जनगणना करने वाले जो है राज्य हैं। ठीक है, पहले नंबर पे है बिहार और दूसरे नंबर पे कौन है? आंध्र प्रदेश। और अब थर्ड नंबर पे कौन आ गया है? तेलंगाना। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा देश यूनिसेफ को पोषण और स्वास्थ्य सहायता प्रदान करने वाला तीसरा सबसे बड़ा आपूर्तिकर्ता बन गया? तो आपका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, इंडिया। वहीं अगर हम बात करें फ्रेंड्स यूनिसेफ की, तो इसे कहा जाता है संयुक्त राष्ट्र बाल कोष, जिसकी स्थापना ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को हुई थी। मुख्यालय कहाँ पर है? न्यूयॉर्क में। करंट अध्यक्ष हैं कैथरीन रसेल। नेक्स्ट क्वेश्चन, अक्टूबर दो हज़ार चौबीस में सदी का सबसे खतरनाक तूफान मिल्टन ने किस देश से ये टकराया है? ये टकराया है अमेरिका से, यानी कि option number D is the correct answer. Next question, विश्व मानक दिवस जो है फ्रेंड्स ये दो हज़ार चौबीस में कब मनाया गया? Right answer option number D रहेगा, चौदह अक्टूबर को सेलिब्रेट करा गया विश्व मानक दिवस। आइए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करें। तो हर साल चौदह अक्टूबर को हम विश्व मानक दिवस जो है ये मनाते हैं। ये दिवस आपका क्यों सेलिब्रेट किया जाता है? तो ये अंतर्राष्ट्रीय इलेक्ट्रोटेक्निकल आयोग, अंतर्राष्ट्रीय मानकीकरण संगठन और अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ के सदस्यों द्वारा मनाया जाता है। इस दिवस को मनाने का जो मुख्य उद्देश्य है वो है दुनिया भर के उन कई विशेषज्ञों के प्रति आभार प्रकट करना जिन्होंने कि स्वैच्छिक तकनीकी मानदंड विकसित किए हैं और जिन्हें कि अंतर्राष्ट्रीय मानकों के रूप में जारी किया गया। दो हज़ार चौबीस की इस दिवस की थीम थी एक बेहतर दुनिया के लिए साझा दृष्टिकोण, बदलती जलवायु के लिए मानक।
नेक्स्ट क्वेश्चन, टाटा ट्रस्ट के नए अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? Right answer option number C है नोएल टाटा को। तो फ्रेंड्स टाटा ट्रस्ट के जो अध्यक्ष थे रतन टाटा जी, जिनका कि अभी हाल फिलहाल में ही निधन हुआ है, तो उसके बाद जो है अभी टाटा ट्रस्ट के नए अध्यक्ष बने हैं उनकी जगह पे कौन? नोएल टाटा, जो कि उन्हीं के सौतेले भाई हैं। नोएल टाटा जो है फ्रेंड्स वो इससे पहले Tata International, Tata Investment Corporation Limited के अध्यक्ष हैं। ठीक है, तो चलिए मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आठ हज़ार मीटर से अधिक ऊंची सभी चौदह चोटियों पर चढ़ने वाले सबसे कम उम्र के व्यक्ति कौन बने? राइट आंसर आपका इस क्वेश्चन का रहेगा option number B, Nima Rinji Sherpa. आइए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करें। तो अठारह वर्षीय नेपाली पर्वतारोही हैं नीमा रिंजी शेरपा। ये जो है फ्रेंड्स ये आठ हज़ार मीटर से अधिक ऊंची दुनिया की सबसे सभी जो है चौदह चोटियों पर चढ़ने वाले सबसे कम उम्र के व्यक्ति बने हैं। उनकी ये ऐतिहासिक उपलब्धि जो है ये नौ अक्टूबर दो हज़ार चौबीस को पूरी हुई, जब उन्होंने तिब्बत में आठ हज़ार सत्ताईस मीटर ऊंची शीशा पंगमा पर सफलतापूर्वक चढ़ाई की। नीमा रिंजी शेरपा, जिन्होंने कि सोलह वर्ष की आयु में ऊंचे पहाड़ों पर चढ़ना शुरू किया था, उन्होंने सात सौ चालीस दिनों में सभी आठ हज़ार पहाड़ों पर चढ़ाई की है। नेक्स्ट क्वेश्चन, महाराष्ट्र सरकार द्वारा कला के क्षेत्र में स्वर्गीय वासुदेव गायतोंडे लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार दो हज़ार चौबीस से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो हमारा राइट आंसर इसका रहेगा option number A, Laxman Shrestha को। सेशन को आगे बढ़ाते हुए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो भारतीय सेना ने अपना पहला ओवरहोल्ड भीष्म टैंक पेश किया है, इसका क्या नाम है? Right answer option number A रहेगा टी नाइन्टी। भारतीय सेना द्वारा जो है फ्रेंड्स इसे पेश किया गया और ये भारतीय सेना का पहला जो है ओवरहोल्ड भीष्म टैंक पेश हुआ है जिसका नाम है टी नाइन्टी। अब मैं आपको भारतीय सेना से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करवा देती हूँ। तो भारतीय सेना की स्थापना एक अप्रैल अठारह सौ पचानवे को हुई थी। मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में। आदर्श वाक्य है सर्विस बिफोर सेल्फ। और हर वर्ष हम सेना दिवस सेलिब्रेट करते हैं पंद्रह जनवरी को। वर्तमान में हमारे भारतीय सेना के प्रमुख हैं जनरल उपेंद्र द्विवेदी। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, किस मंत्रालय ने हिज़ब उत तहरीर को गैर कानूनी गतिविधियां अधिनियम के तहत एक आतंकवादी संगठन घोषित किया? Right answer option number B रहेगा, केंद्रीय गृह मंत्रालय ने। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, केंद्र सरकार ने बिहार के किस जिले में दूसरे बाघ अभयारण्य के लिए अस्थायी मंजूरी दे दी? Right answer option number B है कैमूर के।
कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं। तो केंद्र सरकार ने कैमूर जिले में बिहार के दूसरे बाघ अभयारण्य के लिए अस्थायी मंजूरी दे दी है। कैमूर वन्यजीव अभयारण्य को बाघ अभयारण्य में तब्दील किया जाएगा, जिससे कि मौजूदा वाल्मीकि टाइगर रिजर्व में बढ़ती आबादी को संबोधित किया जा सकेगा, जिसमें कि चौवन बाघ हैं। कैमूर के जंगल बिहार में सबसे बड़े हैं, जो कि एक हज़ार एक सौ चौंतीस वर्ग किलोमीटर में फैले हुए हैं और राज्य में सबसे अधिक चौंतीस प्रतिशत हरित क्षेत्र है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, विश्व प्रवासी पक्षी दिवस हमने कब सेलिब्रेट करा दो हज़ार चौबीस में? तो option number A right answer रहेगा, बारह अक्टूबर को सेलिब्रेट करा। फ्रेंड्स, विश्व प्रवासी पक्षी दिवस जो है ना, ये हम दो डेट्स को सेलिब्रेट करते हैं। एक तो हम सेलिब्रेट करते हैं ग्यारह मई को और दूसरा बारह अक्टूबर को। इस बार का जो इसका थीम है, दोनों ही डे का आपका थीम एक ही थीम है, तो थीम है इसका पक्षियों के लिए कीड़े। ठीक है, पक्षियों के लिए कीड़े। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारा। गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस के नए सी ई ओ जो हैं फ्रेंड्स, वो कौन बन गए? Right answer option number A है एल सत्य श्रीनिवास। ये जो हैं ये गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस के नए सी ई ओ अपॉइंट हो चुके हैं और इन्होंने किसे रिप्लेस करा है, किसकी जगह ली है? तो इन्होंने पी के सिंह को जो है वो रिप्लेस करा है। नेक्स्ट प्रश्न, अक्टूबर में लॉन्च वॉर नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो हमारा राइट आंसर इसका रहेगा, ओ सॉरी, एक क्वेश्चन स्किप हो गया ऊपर वाला, पहले वो देख लेते हैं। तो अक्टूबर में जारी ग्लोबल हंगर इंडेक्स दो हज़ार चौबीस में भारत की क्या रैंक रही? तो भारत इसमें रहा फ्रेंड्स एक सौ पाँचवें रैंक पे, एक सौ पाँचवें रैंक पे रहा भारत ग्लोबल हंगर इंडेक्स दो हज़ार चौबीस में। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स कवर कर दे कर लेते हैं। तो दो हज़ार चौबीस में इसका कौन सा एडिशन जारी किया गया? नाइनटीन्थ। जारी किसने करा? तो वो करा वर्ल्ड वाइड और वेल्ट हंगर हिल्फ ने। भारत की रैंक रही एक सौ सत्ताईस देशों में एक सौ पाँचवें नंबर पे। टोटल एक सौ सत्ताईस देशों को रैंकिंग दी गई, जिसमें कि भारत रहा एक सौ पाँचवें स्थान पर। वहीं फ्रेंड्स चीन, यू ए ई और कुवैत सहित बारह देश इस इंडेक्स में पहले स्थान पर रहे। वर्ष दो हज़ार चौबीस की इस इंडेक्स में नेपाल अड़सठ, श्रीलंका छप्पन, बांग्लादेश चौरासी नंबर पर है और पाकिस्तान की रैंक इसमें रही एक सौ नौ। नेक्स्ट है, अक्टूबर में लॉन्च वॉर नामक पुस्तक के लेखक कौन है? Right answer option number A है बॉब वुडवर्ड द्वारा लिखी गई है वॉर बुक। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस दो हज़ार चौबीस में कब सेलिब्रेट किया गया? Right answer option number A रहेगा, पाँच अक्टूबर को मनाया गया। और इस बार का इसका थीम क्या था? राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस पर संकल्प ले गंगा और डॉल्फिन को बचाने का।
नेक्स्ट क्वेश्चन, किसके द्वारा सिक्किम के गंगटोक में बहुलक्ष्य उपकरण अग्नि अस्त्र को लॉन्च किया गया? Right answer option number A है फ्रेंड्स, जनरल उपेंद्र द्विवेदी, जो कि भारतीय थल सेना के करंट प्रमुख हैं। इनके द्वारा फ्रेंड्स सिक्किम के गंगटोक में बहुलक्ष्य उपकरण अग्नि अस्त्र को जो है वो लॉन्च किया गया। नेक्स्ट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो भारत के जो इक्यावन नंबर के मुख्य न्यायाधीश बन गए हैं वो कौन बन गए हैं? Right answer option number B रहेगा आपका न्यायमूर्ति संजीव खन्ना। और इन्होंने किसे रिप्लेस करा है? तो इन्होंने रिप्लेस करा है डी वाई चंद्रचूड़ को, जो कि हमारे पचासवें नंबर के मुख्य न्यायाधीश थे। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है फ्रेंड्स, फेमिना मिस इंडिया दो हज़ार चौबीस का टाइटल किसने जीता? Right answer option number A है निकिता पोरवाल ने। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं। तो मध्य प्रदेश की रहने वाली निकिता पोरवाल ने फेमिना मिस इंडिया दो हज़ार चौबीस का टाइटल जीत लिया है। अब निकिता पोरवाल मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता में देश का प्रतिनिधित्व करेंगी। निकिता जो है फ्रेंड्स की उज्जैन में पली बड़ी है, मगर कई वर्षों से मुंबई में ही रह रही हैं। दादरा और नगर हवेली की रहने वाली रेखा पांडे पहली रनरअप रही इसमें, और गुजरात की आयुषी ढोलकिया दूसरी रनरअप रही। नेक्स्ट आपका हरियाणा के मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ली? तो लगातार दूसरे वर्ष जो है फ्रेंड्स, दूसरी बार जो हरियाणा के मुख्यमंत्री बन गए हैं वो कौन बन गए हैं? नायब सिंह सैनी, यानी कि option number D is the correct answer. Haryana जो है फ्रेंड्स इसकी कैपिटल क्या है? चंडीगढ़। यहाँ पे लिख रही हूँ हरियाणा की कैपिटल। और मुख्यमंत्री हमने देख लिया नायब सिंह सैनी बने हैं। अगर बात करें यहाँ के राज्यपाल की, तो यहाँ के जो राज्यपाल हैं उनका नाम है बंडारू दत्तात्रेय। यहाँ पे लिख देती हूँ बंडारू दत्तात्रेय। नेक्स्ट क्वेश्चन, अक्टूबर दो हज़ार चौबीस में भारत का कौन सा राष्ट्रीय उद्यान जो है फ्रेंड्स ये भारत का दूसरा तितली विविधता केंद्र बन गया? Right answer option number A है आपका काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान। और काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान आपका किस राज्य में स्थित है? तो ये आपका स्थित है असम राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व एनेस्थीसिया दिवस दो हज़ार चौबीस में कब मनाया गया? Right answer option number B रहेगा सोलह अक्टूबर को। इस बार का जो इसका थीम था फ्रेंड्स वो था वर्क फोर्स वेलबींग। यहाँ पे लिख रही हूँ work force well being twenty twenty four का इसका थीम। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, मेरा हऊ चोंगबा फेस्टिवल दो हज़ार चौबीस कहाँ मनाया गया? तो ये सेलिब्रेट करा गया मणिपुर की कैपिटल इम्फॉल में, यानी कि option number A is the correct answer. Next question पे आते हैं, मध्य प्रदेश के किस शहर को यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया जाएगा? Right answer option number B है ओरछा को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो हज़ार पच्चीस में कौन सा देश पहली बार खो खो विश्व कप की मेजबानी करेगा? तो फ्रेंड्स दो हज़ार पच्चीस में पहली बार खो खो विश्व कप की मेजबानी हमारे भारत द्वारा की जाएगी, यानी कि आपका option number B right answer रहेगा। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं। तो नई दिल्ली के त्यागराज स्टेडियम में खो खो फेडरेशन ऑफ इंडिया ने खो खो विश्व कप की तारीखों और लोगों का अनावरण करा। टूर्नामेंट का उद्घाटन संस्करण तेरह से लेकर उन्नीस जनवरी दो हज़ार पच्चीस के बीच नई दिल्ली में होगा। पहली बार होने वाले खो खो विश्व कप में चौबीस देशों की टीमों ने हिस्सा लिया है, जिसमें कि पुरुष और महिलाओं की सोलह सोलह टीमें हिस्सा लेंगी। भारत के प्राचीनतम खेलों में से एक है फ्रेंड्स खो खो, और इसे विश्व कप का उद्घाटन जो है संस्करण का आयोजन तेरह से उन्नीस जनवरी दो हज़ार पच्चीस के बीच नई दिल्ली में होगा। नेक्स्ट आपका तेईसवीं एस सी ओ बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? तो ये प्रतिनिधित्व करा गया हमारे विदेश मंत्री एस जयशंकर द्वारा। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर रहेगा। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं। तो सोलह अक्टूबर दो हज़ार चौबीस को इस्लामाबाद में आयोजित तेईसवीं एस सी ओ शासनाध्यक्षों की बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व हमारे विदेश मंत्री एस जयशंकर के द्वारा किया गया। इस बैठक की अध्यक्षता पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ ने करी, जिसमें कि चीन, रूस, ईरान, मध्य एशियाई देशों के नेता भी शामिल थे। तत्कालीन विदेश मंत्री सुषमा स्वराज की दो हज़ार पंद्रह की यात्रा के बाद ये ही किसी भारतीय मंत्री की पहली पाकिस्तान यात्रा थी। सुषमा स्वराज ने दिसंबर दो हज़ार पंद्रह में हार्ट ऑफ एशिया सम्मेलन में भाग लेने के लिए इस्लामाबाद पाकिस्तान का दौरा जो है वो किया था। वहीं अगर बात करें एस सी ओ की, तो फ्रेंड्स वर्ष दो हज़ार एक में एस सी ओ के गठन से पहले कजाकिस्तान, चीन, किर्गिस्तान, रूस और ताजिकिस्तान शंघाई फाइव के सदस्य थे। फिर वर्ष दो हज़ार एक में संगठन में उज्बेकिस्तान के शामिल होने के बाद शंघाई जो है ये फाइव का नाम बदलकर एस सी ओ कर दिया गया। वहीं भारत और पाकिस्तान इसमें दो हज़ार सत्रह में इसके सदस्य बने। नौवां सदस्य देश जो है इसका एस सी ओ का वो है ईरान। दसवां देश है इसमें शामिल होने वाला बेलारूस। इसका मुख्यालय जो है वो चीन के बीजिंग में है और S C O S C O जो है इसके महासचिव है करंट में यांग मिंग। नेक्स्ट है जो कि लास्ट क्वेश्चन आज के सेशन का, अक्टूबर दो हज़ार चौबीस में आई सी सी हॉल ऑफ फेम में शामिल की गई दूसरी भारतीय महिला क्रिकेटर कौन है? राइट आंसर रहेगा आपका इस क्वेश्चन का option number A, Neetu David. और आई सी सी हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाली जी क्वेश्चन में बताया इन्होंने कि दूसरी महिला भारतीय महिला। वहीं फ्रेंड्स जो पहली भारतीय महिला थी जिन्हें कि आई सी सी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया था उनका क्या नाम था? डायना एडुल्जी। यहाँ पे लिख देती हूँ, डायना एडुल्जी।
आई सी सी की बात करें तो आई सी सी की स्थापना उन्नीस सौ नौ में हुई थी, मुख्यालय दुबई में है और अध्यक्ष जय शाह हैं। तो यहीं पे वीडियो कंप्लीट होती है। अब आपसे टू क्वेश्चन का टेस्ट लूंगी जिसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में देंगे। फर्स्ट है आपके लिए, भारत की पहली स्वदेशी बुलेट ट्रेन जो है ये कौन सी कंपनी बनाएगी? फोर ऑप्शन आपके पास है स्क्रीन के ऊपर, राइट आंसर आप कमेंट सेक्शन में देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन टेस्ट का है, टाटा ट्रस्ट के नए अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? फोर ऑप्शन है आपके पास, राइट आंसर आप कमेंट सेक्शन में देंगे। तो फ्रेंड्स वीडियो के अंत में आपको बता दूं, अगर आपको हमारी ई बुक्स बाई करनी है तो हमारी वेबसाइट है W W dot Ravi books P D F dot com. ये आपको लिंक मिलेगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन में। यहाँ पे जाके आप हमारी लास्ट नाइन मंथ की current affairs की बुक खरीद सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी last seven month, last eight month, last six month की बुक भी बाई कर सकते हैं। इसी के साथ हमने जी के जी एस की अपनी ई बुक लॉन्च करी है अभी रिसेंट में ही। ये पार्ट वन है जिसमें कि टॉप थाउजेंड आपको क्वेश्चन मिलते हैं। ऐसे ही आपको नेक्स्ट पार्ट भी देखने को मिलेगी अपकमिंग डेज में। अगर आपको मंथली वाइज current affairs की बुक बाई करनी है तो वो भी मिल जाएंगी। और एक खुशी की बात आपके लिए ये है कि आपको हमारी ई बुक जो है ये इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम्स में मिलती है, तो इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम्स के बच्चे इसे बाई कर सकते हैं। एकदम आपको लोएस्ट प्राइजेस में हम ई बुक्स जो हैं ये प्रोवाइड करवाते हैं। इसके अलावा आपको बता दूं, अगर आपको हमारी फ्री पी डी एफ चाहिए current affairs की तो आप हमारे साथ टेलीग्राम पे जुड़िए, current affairs बाय रवि नाम से है। मोबाइल हमने एप्लीकेशन अपना लॉन्च कर दिया है रवि स्टडी जीके के नाम से। यहाँ पे आप टेस्ट लगा सकते हैं डेली सी ए का, लेकिन इसके लिए आपको फोर्टी नाइन रुपीज़ जो है वो पे करने रहेंगे। वन टाइम इन्वेस्टमेंट रहेगा आपका। इससे आप वन ईयर तक जो है फ्री current affairs का यहाँ टेस्ट लगवा सकते हैं। ठीक है, वन टाइम सिर्फ आपको फोर्टी नाइन रुपीज़ पे करने रहेंगे। इसके अलावा आपको यहाँ पे हमारे पेड कोर्सेज भी मिलते हैं, पेड ई बुक्स मिलती हैं, पेड पी डी एफ्स मिलती हैं और फ्री पी डी एफ आपको ऐप पे भी दी जाती है जो कि बाइलिंगुअल होती है, इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम्स में free P D F daily C A की। तो जो इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट है वो भी हमारी पी डी एफ्स का जो है लाभ उठा सकते हैं इस मोबाइल एप्लीकेशन के थ्रू। जी के क्विज लगा सकते हैं आप यहाँ पे, फ्री कंटेंट काफ़ी सारा प्रोवाइड करवाया जाता है, उसका भी आप लाभ उठा सकते हैं। ठीक है, ऐप का लिंक भी आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, तो ज़रूर आप हमारे ऐप को इंस्टॉल कीजिए। जिन्होंने इंस्टॉल कर लिया ऑलरेडी वो इस ऐप को जो है अपडेट कर ले। ई बुक्स का लिंक कहाँ मिलेगा आपको? डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, इसी के साथ मिलेगा कमेंट सेक्शन में, तो ज़रूर चेकआउट कीजिएगा, वहाँ से ईजिली आप इन्हें बाय कर सकते हैं। तो चलिए अब आपसे मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you so much for watching this video and wish you all the very best for your upcoming exams.